अपने लश्क सेसाथ अपने आपको जोर कर जो मेहनत करता है आयोजन करता है प्लानिंग करता है वो स्चीध रूप से सारोजनिक जीवन में देर सरकारों के आंकड़े मैंने देखे हैं विकास के आंकड़े देखे यूजनाओं के आंकड़े देखे मुदी जी आये तब देश में 20,000 गाओं ऐसे थे आजादी के 70 साल के बाद कि जिसमें बीजली का कंभा भी नहीं लगा था और कोई प्रद्यानमंत्री होता तो साइद यह लक्स रख देखता कि चलो भई 20,000 गाओं में हम बिजली पहुँचा देगे मगर मुदी जी ने लक्स तय किया गाओं में बिजली पहुँचने से घर को क्या फाइदा उन्होंने तय किया कि 2022 के पहले मैं देश के हर घर में बिजली पहुचा हूँगा और मित्रो अज घेर देश के हर घर में बिजली पहुचाने का तामता है हो चुका है मुझे ठीक याद थे मनोजी आये थे मोदी जी के साथ कस्मिर के विकास की चिंता हो रही थी मोदी जी हर बार कस्मिर के विकास का रिव्यू करते हैं तो प्रधान मंत्री आयुशमान भारत युद्ना की बात निकली तो मोदी जी ने कहा कस्मिर ने बहुत घावस है देश भर में प्रधान मंत्री आयुशमान भारत युद्ना हर गरीब के लिए है कस्मीर में प्रदानमंत्री आविशमान भारत युद्ना हर कस्मीरी के लिए होगी इसमें कोई मर्यादा नहीं होगी और आग 5 लाग तक का खर्चा हर कस्मीरी परिवार का मोदी जी की प्रदानमंत्री आविशमान भारत युद्ना और सेहत्य कांपिनेशन होगी अगर लक्स रखते हैं हम तो लक्स एचीव भी होते हैं वित्र पांच अगस्त 2019 का देट तिथी मैं कोई सब्द चोड़ना नहीं चाहता कस्मीर के इत्यास में सुवनमय अक्सरों से निखा जाने वाला तिथी कस्मीर के अंदर एक नई शुरुवात दसत आतंकवार भय प्रस्टाचार परिवारवात का अंत होकर सांती विकार समरुद्धी और सहस्तित्व के एक नई यूग की शुरुवात हुई इसको जब्मु कस्मीर के यूवाओं ने बल देना है यह उपर्चुनिटी जो आपको मिल रहे हैं यह विकास जो आपको दिखाई पड़ता है मैं इकास के आंकड़े और बाकी सारी बाते भी बताता हूं कि धेर सारा अपप्रचार होता है कि हमें क्या मिला हमें क्या मिला आज 45,000 से ज़्यादा यूवा यहाँ पर बैठे हैं सब कहते हैं कि हमें उपर्चुनिटी मदी है जीवन में उपर्चुनिटी बहुत बड़ी चीज होती है पर बहुत सारा विकास का काम भी शुरूआ हुए है और हम चाहते हैं कि कसme र पहले बहुत सरकार से मदद आती है आज भी आती है आनी भी क्यांकि बहुत सहाहे करणतु एक दिन ऎसा जरूर आएगा कि कसमे भारत के विकास के यूदे करें लेने वाला नहीं भारत को देने वाला ब्रदेश बने इस प्रकार का हमारा जम्मु कस्मीर के युवाओ को मैं कहना चाहता हूँ मित्रू आज मेरे मैं आपके सामने खड़ा हूँ भारत के गुरू मंत्री ये नातेव खड़ा पूदीजी ने मुझे भारत के गुरू मंत्री की जिम्मेदारी दी भारती जन्ता पार्टी दुनिया की सबसे बड़े राध्दितिक दलका अध्यक्स भी रहा हूँ परंदु मेरी केरियर की सुरुवात एक पोलिंग भूद के अध्यक्स से होती है मेरे परिवार का कोई राध्दितिक व्यगराओं नहीं है ना मैं कोई मुख्यमंद्री का बेटा हूँ ना विदायक का बेटा हूँ ना मेरी मा कभी राध्दिति में थी ना मेरे दादे पर अगर लोग तंत्र की खुब्सूर्ती जमुर्यत की खुब्सूर्ती है कि नीचे से मैं इस देश इतने बड़े देश का गुरू मंत्री बन सकता हूं आप लोग मुझे साच अप्यों बताना भी जाएं पांच अगस्त के पहले कश्मीर का युवा इस देश का वित मंत्री या गुरू मंत्री या देश का राष्टरपती उपराष्टरपती बनने का सूच सकता था सत्तर साल की जमूर्यत में क्या दिया 87 विधायक 6 संसत और तीन परिवार मैं नाम लेना नहीं चाहता परिवार का सब जानते मोदी जी ने 30,000 चुने हुए प्रतिनिधी देने का काम इतने कम समय के अंदर दिया है और मैं मानता हूँ कि लगबग पंचाय चुनाव में 4,291 निर्वाचंग शित्रों में चुना हुआ ब्लॉक विकास परिशत के अंदर 250 सी तैसिल पंचायतों का और जिला परिशत की सब्सकें है जो लोग चला रहे हैं वो इसलिए चला रहे हैं कि जमूर्य लोगतन्त्र Tri Pari परिवारों की घिरप निकर एक घरिब के घर में घूर हर पंचायद मेरी का सदज्या थे तैसिल पंचायद में उसका पनंचायद का सदज्या डॉक का सदश्या है यह लोगतंत्र को पर को dragging करने का काम नरMore इंद्र जिने कि आ पर जम्मू कस्मिर में साच अधमी इतने सालों के बाद लोगतंतर की सुरुवात देश बर में 30 तरहिया पंचायत की सुरुवात सालों पहले हो गए अगर जम्मू कस्मिर में नहीं हो थी और मैं मानता हूँ कि यह बहुत बड़ी opportunity अगर किसी को मिली है तो सबसे बड़ी opportunity हमारे युवाओ को मिली है और इद पकारों कि मुझे हो बताओ वला गाहन पंच सरपन्श कौन बनेगा पांच साल के बाद आप ही बनोगे वंच सरपन्श पंच बनोगे इस जिए पंचायद के सदस्य भी बन सकते हो तो भी-ढायक भी-बन सकते हो जंब को समीख के मुख्यमंतो भी-धरन सकते हो और देश की संसद में भी जा सकता है यह opportunity पहले कुछ परिवारों तक सिमित थी नरेंद्र मोदी जी ने एक नई शुरुआत करी है और इसको बहुत आगे बढ़ाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मैं मानता हूँ युवाओं ने इस प्रक्रिया पर प्रक्रिया को जूटा चाहिए और धेर सारे जो लोगतंत्र के फाइदे हैं उसको लोगों तक पहुँचाने की सुवाद करना थे प्रष्टाचार के अंदर भी कमी हुई है मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ लगबक कस्मीर के हर घर में गैस पहुचा है किसी को 25 पैसा नहीं देना पड़ा होगा गैस की बोटन के लिए यहां बैठे हैं जिनको सबसीड़ी मिलिये वजीफे मिले हैं जिनको लॉन मिला है जो खेलों के साथ जुड़े हैं ओनलाइन जुड़ सकते हुआ कोई ब्रष्टाचा नहीं हुआ है पारदर्सी तरिके से भरती हुई है मैं आकरे बाद में दूंगा वगर किसी की सिफारि है आपके पास कववद है आपके पास कोसल है तो आफ़ो जाएगा किसी किसी फारिष की जर्मदि अगर शाय का हफ्ता हुआ विद्वा सहाय की ज़िए हुआ कि उसको तका थाने कि अंदर पहुंच जाता है किसी को धक्का खाने की जरूब कोई आपसे पांट पैसा भी नहीं माग सकता सा कि मोदी जी किसानों को 6000 रुपिया साल का बेचते हैं जमु कस्मीर के किसान को भी बेचते हैं वहां से एक बटन दबाते हैं दस मिट में आपके बैंक कि एकांट में ट्रांस्पर हो जाता है मैं जम्मी कस्मीर के युवाओं को पूछना चाहता हूं इस प्रकार की व्यवस्ता क्या अभी हमने कभी सोची थी पांच अगस्त दोजार उनीस के पहले संभव था क्या यह पारदर्जिता बड़े ब्रश्टाचार का खात्मा जम्मु कस्मीर के विकास की नहीं है मेरी बात्यार इस राज्य को ब्रश्टाचार ने दिमक की तरह इसकी जड़े खोखली करें हम उस्वे से बाहर लाने का का भारत के प्रजानमंत्री नरेद्र मोर्दी जी ने किया है वित्रो में आप लोगों को बड़े दुख और दर्थ के साथ एक बात बता है अजादी के बाद परहेड किसी राज्य को सबसे ज्यादा भारत सरकार ने मदद करी है तो जम्मु कस्मीर में मगर घरी भी गई क्या बेरोजगारी गई क्या इंफ्रस्ट्रक्चर बड़ा था क्या इंफ्रस्ट्रक्चर तो अब बढ़ते लगा गरीवी जाने का अब जरिया हुआ रोजगारी अब मिलने मुझा पढ़ाई लिखाई के लिए यहां से पाकिस्तान जाते थे उन्हों जी कितनी मेडिकल साथ नए मेडिकल कॉलेज बनाए 11 नर्सों की कॉलेजे बनाई है जम्मु कस्मिर के युवाओ को यहां के धरीब माबाब के तेजस्वीक बच्चों को डाक्टर बनने के लिए अब जम्मु कस्मिर के बाहर जाने की जरूरत नहीं है और कई साल पहले यहां सुरू होना चाहिए था नहीं हो पाया है मित्रो एक डावा था कि आतांकवाद बढ़ जाएगा 2004 से 14 के में पुराने 90 के तो आंकड़े लानने बुलना भी नहीं चाहता है उसमें दोजार इकासी नागरिकों का मुत्यु हुआ था प्रति वर्ष 206 और 14 से 21 अब तक प्रति वर्ष 30 लोगों की मुत्यु आतांकवाद कम हुआ है पत्राव अद्रस्य हो गया है और मैं आपको विश्वास दिलाना देखा जम्मु कस्मिर की सान्ती को जो लोग खलल पहुंचाना चाहते हैं हम उनके साथ सक्ती से निप्टेंगे यह जो विकास की यात्रा सुरूवी है इसमें कोई भी रूरा नहीं डालबाएगा यह हमारा कमिटमेंट है और हम इसी रास्ते पर आगे बढ़ेंगे और मित्रो मैं इसमें ज्यादा आंकोडों में जाना नहीं चाहता मगर इतना जरूर कहना चाहता हूं कि अब तक चालीस सजार से ज्यादा सब मिला करें सेना देसतगर्द और नागरी सुरक्सकर में सेना सब मिला चालीस सजार लोगों की जान गई है इसे हमें खतम करना है या नहीं करना है के देसात गर्दी और विकास कि दोनों एक साथ संभव है कि आप बताए मुझे संभव है हो सकता है क्या कभी नहीं हो सकता कि विकास की पहली सर्त है यहां सामती हो और कौन इसको निकाल सकती है क्या ना वही ना सरकार तो प्रयास कर सकती है दैसत गर्दी को निकालने का काम मेरे यूथ क्रब के आज मेरे सामने उपस्ति 45,000 युवाओं ने करना है आप लोगों ने करना है आप लोगों ने सान्ती और विकास का दूत बनकर समगर जमुकस्मिर के युवाओं में संदेश प्रिकर जाना है ये रास्ता नहीं है अमारे जीवन को आगे बढ़ाने का ये रास्ता हो ही नहीं सकता और पाकिस्तान की बात करने वालों को मैं कई जवाब दे सकता हूँ मगर मैं वो जवाब दे नहीं आ नहीं है मैं तो मेरे युवाओं भाई बैनों के साथ बात करने आ है मैं आपको पूछना चाहता हूँ पास में ही पाक उक्युपाई कस्मिर है हमें तो अभी जम्मू कस्मिर में जो विकास ते संतोस नहीं कि परण्टु अभी भी यहां का जम्मू कस्मिर और पाक पड़िया और टैनिया जलाकर खाना पकाया जाता है और यहां विकास के एक नए द्वार की सुरुवाद हुए मैं सभी विवासाथियों को अपील करने आया हूं यहां पर मुदी जिने विवाओं के लिए एक बहुत बड़ी सुरुवाद परी है सर्विस सिलेक्शन बॉर्ड द्वारा 25,000 सरकारी नौक्री नौक्री दो साल के अगल उपकाल के अंदर एक पैसे के भी ब्रेष्टा चारके बगड़ी साथ अजार निविक्ति पत्र कल ही देने जारे हैं खादी द्वारा मदू मक्खी हो या इलेक्ट्रोनिक चाक हो मिट्टी के बरतन बनाने वाले कि जो कम पड़े लिखे हुआ है उनको खादी गामी विकास बॉर्ड के साथ जूड़ी है एक मदू मक्खी का डिब्बा लाकर घर पे रख देंगे दो ती नजार रूपया कमा लेगा एक मिट्टी के बरतन बनाने का इलेक्ट्रिक चाक लेकर आएगा वह 5,000 रूपया कमा कि जहां तक इन्वेस्ट्मेंट का सवाल है अभी मनोज जीने कहा कि एक नई इन्वेस्ट्मेंट ऑलिसी लेकर आई है बारत सरकार रहोज्योगीत निती लेकर आई और मोदी जीने मन खोल कर कस्मिरी की कस्मिरी युवाओं के लिए इसमें मदद पीची है पूरे देश भर में इतनी लुकरेटिव आकरशक और द्योगीक निती किसी भी राज्य की नहीं पर इसी का कारण है कि एक बार तो आजादी से अब तक 15,000 से ज्यादा करोर का इन्वेस्ट्मेंट आया था अब तक और द्योगीक निती को आये अभी 6 मैना भी नहीं हुआ ह 12,000 करोड का इन्वेस्ट्मेंट जम्म कस्मी राज्य में आज चुका है धाटी में 5,000 और 7,000 जम्म करोड का एक और 70 साल का और एक और 6 महिने का मुझे पूरा वरोसा है कि देखते देखते हम 2022 के पहले 50,000 करोड का इन्वेस्ट्मेंट क्रोस कर जाएंगे फिर भया तेरी जो टेंप theory घिंट लघएंगे तो वाटेने में घखते क कोई दिक्कत नहीं आएगे कि मिश्ट्मेंट आता है तो उसके सादो रोजगारी आता है इसके साथ हुआ इस साह तता है तो राजए-सकर विकास करती है गाउ unka का उसकर करती है जढि़का पीछ रोड जबनाती ह सेव की नहीं नहीं नसले आएगी उसके बिखने की व्यास्ताय होगी केसर को अब जी टैक करने के बाद केसर के दान कितने बढ़ गए परन्तु यह सब करने के लिए बहुत जरूरी है कि इंवेस्टमेंट आए वो इंवेस्टमेंट आने की सुरुवाद भी हो गए है नौ मेडिकल कॉलेज और पंद्रा नर्सिंग कॉलेज बनाने की योजना है जिसमें से साथ ता काम सुरूव हो चुका है सत्तर साल तक हम पर जो आरोप लगाते हैं इस तिन परिवार वादे हैं मैं उनको हिसाब किताब पूछने आया सत्तर साल तक मेडिकल की 1947 से 2014 तक 500 सीट थी जरा हॉल वाले एक साथ बोले कितनी सीटे थी जोड से बोलो जरा कितनी आज ग्यारा सो पच्चास Mbps की सीटे 500 की जगा हो चुकी है और ग्यारा सो होने वाली है कि आप कल्पना कर सकते हैं दो हजार बच्चे एक साल के डाक्टर बनकर बहार निकलेंगे 14 डेंटल की सीटे निकल रहें पीजी की और 600 पेरामेडिकल सीटे निकलेंगे इसे साथ IIT आपके लिए यहां है किसी को अब दिल्ली जाने की जरूरत नहीं है NIT यहां आ चुका है IIM यहां आ चुका है NIT यहां आ चुका है IIMC यहां चुका है Cancer Institute यहां आ चुके है पुली टेकनिक को लेज आ चुका है कि मुझे बताईए सत्तर साले क्यों नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ क्यों कुणको विकास नहीं करना था भावनाओं को बढ़का कर सियासब करकर अपने रागिती खेल खेलना था अपने परिवार के अंदर सत्ता को बांद कर रखना था जमुर्यत इसके लिए नहीं होती है जमुर्यत इसके लिए होती है कि देश का पैसा अंतिम से अंतिम घरिव व्यत्ति तक पहुँचे विकास अंतिम से अंतिम घरिव व्यत्ति तक पहुँचे नरेंद्र मोदी जी ये चाहते हैं पित्रों धेर सारी चीजे हैं कहने के लिए मगर मैं इतना कहना चाहता हूं कि मोदी जी की जो फ्लेक्षिप कारिकरम है उस सबका सबसे अच्छा इंप्लीमेंटेंजन अगर देज बर में कहीन हुआ है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं लगबग लगबग सौच भारत मिशन का काम यहाँ पर पूरा हूँ चुका है हर गर में सोचा ले पहुंचायागा है प्रदान मंत्री आवासी उद्ना के तहट चौपन हजार नौसो हटलब पचपन हजार गरिबों को घर देने की कारेकरम सुरू होगा है और उसमें से 11,000 लोगों को घर देने का काम पुलावी हो जुका है यह 55,000 लोग पूते हैं कि 70 साल तक मुझे क्यों घर नहीं मिला था मैं उनको कहना चाहता हूं 5 अगस 2019 के बाद आपको घर मिलने का रस्ता खुल गया है डेमोक्रेसी यहां नीचे तक परकुलेट हो जल जीवन मिशन के तहट दो जीलो में हर घर में नल से जल पहुचाने का काम समाप्त हो गया है और 11 जीलो में 2021 डिशंबर के पहले हम समाप्त कर देंगे 7 जीलो में सप्टेमबर 22 के पहले समाप्त कर देंगे तो अगले साल पूरे जम्मु कस्मिन के अंदर हर घर में नल से सुद्ध पीने का पानी मिलने की विवस्ता हम करेंगे वो भी सत्तर साल तक नहीं हुआ सभी स्कूल्स और आंगनवाडी में पाइप से पानी पहुँच गया है सिहत कारेक्रम के तर अस्पतालों को भी पहुंच चुका है सिहत के तहर हर नागरी को 5 लाग तक अपने स्वास्त के डिलेटेड कोई भी खर्चा किसी को करने की जरूए जबसे पहला टिका सत प्रतिसप कहा लगा मालू है आपको कोरोना का टिका सत सब्सक्राइब अपने जम्मु कस्मिर में भारत में सबसे पहला प्रदी का लगाने का काम सब्सक्राइब और दूसरा टीका भी 50 प्रदीसत क्रॉस कर गाए कि यह कैसे होता है क्योंकि मौदी जी के मन में कस्मिर की प्रावलेगी है तब जाकर होता है अच कस्मिर से अंदर से कोरोना को बुराया है तिसली लेहर नहीं आई मगर आये तो क्या ऑक्सिजन प्लांट सबसे ज्यादा आबादी के हिसाब से जम्मु कस्मिर को दिये थे लगबग देर सारे योजनाएं जिसके अंदर सो अबाग्य इंद्रधनूस उजवला गैस देने की उजाला बल्ब देने की इस सारी योदनाओं का सत्प्रतिसत लक्स जम्मु कस्मिर के अंदर पूरा कर लिया गया है विद्यार्थियों की 5 शात्रवृति उद्नाओं में सत्प्रतिसत शात्रवृति देने का कम समापत हो गया है लगब 5.500,000 विद्यार्थियों को बजीह बंद우ल गया है किसानों के लिए जो योदनाय की है उस सबको मिलती है पिम किसान के तहद लगब 12 लाग किसानों को कवर किया गया है कौसल विकास की सबसीड़ी भी सबसे ज्यादा फरहेट देने का काम हमने यहां पर किया है यूआओ के रोजगार के लिए लगबगे नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है इसमें अंदाज है कि पांच लाग से ज़्यादा रोजगार प्राइवेट इंडस्ट्री के पैदा हो गए चार सेनी के दस अजार रिक्ट पद्दों के सामने नवासी सो लोगों का भरती का काम समाप्त हो गया है संसे वाए उन्हें परिक्षा यूजिकर का 830 लोगों का चैन कर दिया है बैंक के नीचे जैसे यहां कुछ हुआ उनको लॉन मिला है ऐसे लगबर 20,000 लॉन दे दिये गए हैं पिस्ताइस सो पैदाली सो यूद क्लब जो आज के कारेकर में मेरे सामने डेर सारे ऐसे कारेकर में बंबे स्टॉक एक्षिंग को भी एक्टीव करकर पांच युवाओं को थी सिक्स्टी डिग्री फाइनेशल सिवाओं उनका प्रसिक्षन डिकर उनको नौकरी मिले इस प्रकार की विरोस्ताइब भेर सारा काम करें पाड़ी लोगों को लिए रिजर्वेशन किया अंतराष्टी सिमा अभी के पास के घाओं के लिए भी रिजर्वेशन किया अर्थिक रूप से कमजोर वर्प के लिए रिजर्वेशन किया अब ट्राइबल जातिया भी गोसित हो जाएगी अनुसुजित जातिया भी गोसित हो जाएगी मेरे पहाड़ पर रहने वाले और गूजर भाईयों को भी रिजर्वेशन का फाइदा मिलने वाला है विद्वा महिलाय आसाहाय महिलाय रूद्ध और विकलांग का वजीफा हर महिने टाइम टू टाइम वहां पहुचा दिया जाता है इसके साथ साथ माने जो कहा पहले ही इन्वेस्टमेंट बहुत आने लगा है लगवक परियटन के लिए भी परियटों की संकिया में धेल सारी बड़ों दोजार बीस में भी ज्यादा आकर कितने आये मैं आकरा बताना चाहता हूं 36,700 परियाटक और 2021 के मार्च में वो परियाटक तीन गुणा बढ़कर 113,000 परियाटक आये हैं जहीं युवान टैक्सी लिए न और जो होंस्टेंग स्टे की योद्ना में लगे उनको मालूम पड़े कि तीन गुणा तीन गुणा काम हमने किया है सिंचाई और कुशी के लिए भी धेर सारा काम किया गया है रोड कनेक्टिविटी के लिए भी धेर सारा काम किया गया है मैं कल एक सारवजनिक कारेकर में बताने वाला हूं यूजनाओ का तो इंफ्रास्ट्रक्चर का तो अंबार लगा है जल्व में इसके नाम में जाना नहीं चाहता हूँ मगर मैं एक बात मन से करना हूँ 2019 के बाद यहां कुछ गिने चुने लोगों ने बहुत हो लामना है कि यहां करफिय क्यों डाला जाया है यहां इंटरनेट क्यों बन रही है मैं तो जवाब देता हूँ मगर पहले में सवाल पूछना चाहता हूँ सत्तर साल आपके तिन परिवारों ने ही आहां राज कर आए हम तो दो थाई साल राज में रहेगे तिन परिवारों ने राज किया है 40,000 लोग क्यों मारेगे यह जवाब है आपके पास और उस वक्त जीस प्रकार से भावनाय बढ़काने का एक कारेक्रम बना था सडियंत्र था कुछ विदेशी ताक्ते भी वो सडियंत्र में जूड़ी थी अगर हम कर्फियू न करते तो न जाने कितने बुरे बाप अपने जोते जोज़ बीटों एक जनाज में पर लेकर जराजय निहकर हो कौण बचा है कर्फिय डालोई कोई मुझे बताएगा कौन बचा है को दस Peru का इंटरनेट पंद किया कश्मीर का युवा बचा है कि आग परिष्टिती सामानिय सब खोल दिया सब रोजगार प्राक्त कर रहे हैं पढ़ रहे हैं आगे बढ़ रहे हैं इंडस्ट्री आ रहे हैं टूरीजम आ रहा है कोई कर्फिय नहीं कि मगर उस वक्त उक्सा कर दबाव बना कर बदनाम करकर कर्फिय उठवाना उनका लक्सता कर्फिय उठेगा देशत गर्दी बढ़ेगी लोगों का संगर्श होगा पुलिस के साथ और लोग मारे जाएंगे और हमारी रात देती को किया हम से पर फिर भी अगर किसी को इससे तकलिफ होती है तो मैं आप सब को क तकलिफ आपको देए जैसे मेलरिया होता है और कि ना इनकी कड़वी दवा डाक्टर हमें देता है न इस प्रकार की यह तकलिफ थी इससे आपके बद्चे ही सुरक्सित हुए मेरे कस्मिर के युवा मेरे भाई बहनी ही सुरक्सित हुए किसी को क्या फाइदा है मोदी जी क तो क्या फाइदा है कि मैं तो नद्दिक से मेरा मंद्रा लहे देखता हूं अनोजी आ बैठे पूछे कभी जाकर मिलिए सबको मिलते हो नोजी हरोज मोदी जी कस्मीर की चिंदा करते हैं में इतना सपष्ट कर देना चाहता हूं जो लोग कहते हैं कि मुख्यधारा में लाइए मुख्यधारा में लाइए मैं सब को कहता हूं कि कस्मीर ही हमारी में लेंड है कस्मीर भारत का पहले मुगुट मनी बताते थे मैं बताता कश्मीर भारत का दिल है, हर भारत वासी चाहता है कि मेरे कश्मीर राज्य के अंदर भी खुशाली आए, अमन आए, चेहन आए, दास आए और यह अभ्यान को लेकर मोदी जी निकले हैं, हमें यह अभ्यान को आगे बढ़ाना है और इसलिए मैं युवासातियों के साथ बात्चित कर रहा हूँ, कि युवाओं के अलावे परिवतन कोई नहीं कर, अगर समाज की सोच का परिवतन करना है, तो युवाओं नहीं सुरुआ करना है, हिम्मत आपने करनी पड़ी, पचीस, पचास, सालीस कस्मीर में किसको जिना है, मेरे और मनोज जी का तो आयू हो गया भाई, आपको जिना है, कस्मीर के भविश्य को समवारने की जिम्मेदारी आपकी है, सब एक जूट हो जाएए, बहकावे में हम नहीं आएंगे, लोग तंत्र को शत्ति नहीं पहुँचाएंगे, चुनाव कराने ही कराने, डिलिम अगनिती का नुक्सान होता है, महीं अब कस्मीर में ऐसा कुछ उखने वाला नहीं है, कस्मीर को युवाओ को मौका मिले, इसलिए अच्छा डिलिमिटेशन भी होगा, डिलिमिटेशन के बाद चुनाव भी होगा, और फिर से स्टेट हूँ का स्टेटस भी बापी साने है, मैंने देश की पार्लामेंट में कहा है, और यही रोड में आप है, और मैं तो कस्मीर के युवाओं से दोस्ती करने आया है, अब मोदी जी के साथ जूड़िये, भारत सरकार के साथ जूड़िये, और कस्मीर को आगे लजाने की जो यात्रा सुरून है, उसके साह यात्री धेर सारी संभावनाई कस्मीर के युवाणों के लिए पड़िये, मोदी जी कस्मीर को कुदती संदर्य की दुरूष्टी से तो इस्वर ने आपको स्वर्ख बनाया ही है, अगर मोदी जी यहां सान्ती, समरुद्धी और विकास को भी देखना चाहते हैं, इसके लिए कस्म आचन ने दोस्ति का हाथ बढ़ाया है, युद कलब बनाया है, आपको जीवन में प्रिफॉम दिया है, मौका दिया है, आईए, आप आगे बढ़िये और इस मौके को उठाईए, यहां पर लोगतंतर को मजबूत करिए, गुमराह करने वाली ताक्तों को युवा जवाब आजी, और मैं कहता हूँ आपको कस्मीर की सांती में किसी को खलल में पहुंचाने देंगे, आपनी स्चीन्थ हो जाइए, कस्मीर की विकास स्यात्रा अब रूख नहीं सकती है, जब मौका कस्मीर को एक आइडियल स्टेट विकास की दुरुष्टी से, सांती की दुरुष् सांती की दुरुष्टी से, बनाने से कोई नहीं रोग सकता, साथ चर्थ में आज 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 सब लोगों से बात्सीत करकर, विसे इसकर पहले जो रामिन शित्र की विवाओं से, पूर्वामा से लेकर, सोफियां से लेकर, उधमुपूर, तब सारे गामिन विवाओं से अनन्त सुब गामना हैं आपके जीवन में